Hello friends, I am Harish Dembla from Accurate Fortune Astrology. दोस्तों, आज की चर्चा हमारी थोड़ी अलग रहेगी और हम कुछ पंचांग पे बात करेंगे। देखिए दोस्तों, वैदिक एस्ट्रोलॉजी में पंचांग का बहुत महत्व है और पंचांग की पुस्तक अक्सर ब्राह्मणों के हाथ में आपने देखी होगी, पंडितों के हाथ में, जो कि किसी भी काम का शुभ मुहूर्त वगैरह निकालते हैं और उस मुहूर्त में कई कंसिडरेशंस होते हैं। वार का कंसिडरेशन है, तिथि का कंसिडरेशन है, नक्षत्र का है और योग का है, फिर करण का है। तो पंचांग का मतलब पांच अंग, पंचांग पुस्तक के पांच अंग होते हैं जिसमें वार, तिथि, नक्षत्र, योग और करण, ये पांच अंग हैं पंचांग के, और ये हर पंडित के पास होती है। इसमें हम आज चर्चा करेंगे योग के बारे में, यानी कि जब आप जन्मे हैं, जब आपका जन्म हुआ किसी भी इंसान का, वो किसी न किसी योग में जन्म हुआ। ये योग डेली योग है, इसको नित्य योग कहते हैं। नित्य मीन्स रोजाना का योग। ये योग डेली बदलते रहते हैं और इसकी गणना टेक्निकल तरीके से की जाती है, यानी कि मून और सन की दूरियां देख के, लॉन्ग लॉन्गिट्यूड देख के, उसको 13 डिग्री 20 मिनट से डिवाइड करके ये देखा जाता है कि क्या डिग्री आती है और उसमें कौन सा योग बन रहा है, और ये जो है पंचांग में मिल जाता है। पहले से ही प्री डिटरमिन्ड होता है। जब भी पंचांग किसी साल का आता है तो उसमें पहले से ये योग हमें मिल जाते हैं। तो यानी कि ये योग बनता है सन और मून के लॉन्गिट्यूड को एक पर्टिकुलर 13.2 डिग्री से डिवाइड करके उन दोनों के सम को। तो चलो हम इसकी टेक्निकलिटी में ना जाएंगे, हम फलित ज्योतिष पे सीधे आ जाएंगे। तो ये जैसे नक्षत्र हैं, नक्षत्र 27 हैं वैदिक एस्ट्रोलॉजी में, जिस पे हम बात भी करते रहते हैं अपनी हर वीडियो में। और ऐसे ही 27 योग हैं जिसमें हर इंसान किसी न किसी योग में जन्म लेता है। कुछ योग ऑस्पिशियस हैं, कुछ योग इनऑस्पिशियस हैं, कुछ योग एवरेज हैं, लेस फेवरेबल हैं, तो 27 में से जो नौ योग हैं वो काफ़ी इनऑस्पिशियस हैं, वो हम आपको बताएँगे जैसे जैसे उनका नंबर आएगा। और अब हम अगर योग देखें तो ये योग हमारे व्यक्तित्व पे, हमारी पर्सनालिटी पे, हमारे बिहेवियर पे, हमारे एटीट्यूड पे इनका प्रभाव रहता है। जिस योग में जो भी बच्चा जन्म लेता है उस योग का भी उसकी पर्सनालिटी पे, व्यवहार पे उसका इम्पैक्ट रहता है, प्रभाव रहता है। तो अब हम ये चर्चा करेंगे कि किस योग में आपकी पर्सनालिटी पर क्या प्रभाव रहेगा और आपकी लाइफ की जर्नी कैसे रहेगी। हालाँकि एस्ट्रोलॉजी बड़ी कॉम्प्लिकेटेड साइंस है, इसमें आपके चार्ट को देखना बहुत जरूरी है। सिर्फ हम इन योगों को देख के ये नहीं कह सकते कि यही चीजें ही रहेंगी इस इंसान की लाइफ में, नहीं। ये सिर्फ योग जो है चंद्र और मून के कंसिडरेशन में ही बने, उनके लॉन्गिट्यूड को जो है कैलकुलेट करके ही बनाए गए हैं। लेकिन फिर भी इसमें नक्षत्र का भी रोल रहता है और नक्षत्र के जो स्वामी होते हैं उनका भी कहीं ना कहीं प्रभाव रहता है, और इसलिए ये पर्टिकुलर जो है ना योग में इसको कन्वर्ट करते हैं। और हम देखते हैं कि उस नक्षत्र के बेसिस पे, उस योग के बेसिस पे, उसके डिटी के बेसिस पे हम ये कैसा इस इंसान का स्वभाव रहेगा, कैसा बिहेवियर रहेगा, कैसी नेचर रहेगी और लाइफ में इसके किस तरीके से इसकी जर्नी रहेगी। तो आइए बात करते हैं। सबसे पहला योग मिलता है हमें विषकुंभ योग। विषकुंभ योग यूँ तो इनऑस्पिशियस योग है। विषकुंभ, विषकुंभ का मतलब है एक जार ऑफ पॉइजन, एक विष का प्याला। लेकिन ये योग इतना खराब नहीं है। इसमें इंसान लाइफ में बड़े चैलेंजेस वगैरह फेस करके बहुत आगे बढ़ जाता है। दिखने में उसकी पर्सनालिटी अच्छी होती है, हैंडसम होता है या लेडीज के चार्ट में ब्यूटीफुल लेडी होती है, और एम्बिशियस होते हैं ये लोग, और ये किसी भी परिस्थिति में डरते नहीं है। ये हर ऑब्स्टेकल को क्रॉस करने की हिम्मत रखते हैं।
और ऐसे ही लाइफ में ये बड़े चैलेंजेस को पार करते हुए लाइफ में बहुत आगे बढ़ जाते हैं, प्रोस्पेरस हो जाते हैं। पैसे की कभी कमी नहीं आती इन लोगों के जीवन में, क्योंकि ये मेहनती होते हैं, हार्ड वर्किंग होते हैं, चैलेंजर्स होते हैं, एम्बिशियस होते हैं। तो इसके नाम पे ना जाके योग ये इनऑस्पिशियस है। इस योग में पंडित लोग मुहूर्त वगैरह नहीं निकालते, लेकिन इनका प्रभाव जो है आपके व्यक्तित्व पे इस तरीके का रहता है कि आपकी लाइफ में मुश्किलें आएंगी, लेकिन आप में करेज और हिम्मत और विल पावर इतनी होगी, you will be a fighter person. आप फाइटर हो गए, आप रिस्क टेकिंग हो गए, चैलेंजेस को फेस करने वाले होंगे और हिम्मत आप जल्दी से हारेंगे नहीं और अल्टीमेटली आप विजयी होंगे। ये इस योग का प्रभाव रहेगा आपके व्यक्तित्व पे। और इसी श्रृंखला में दूसरा योग जो बनता है, दूसरा योग जो है, 27 योग है। हम धीरे धीरे करके डिस्कस करेंगे। आज हम 5 योग ही डिस्कस करेंगे, नहीं तो वीडियोस बहुत लंबी हो जाती हैं और लोग उसे देख नहीं पाते इंटरेस्ट से। दूसरा योग इसी श्रेणी में आता है प्रीति योग। प्रीति योग लेस फेवरेबल है, फेवरेबल है, इसको हम इनऑस्पिशियस नहीं मानते, लेकिन इसको मोस्ट ऑस्पिशियस भी नहीं मानते। तो प्रीति योग, जैसा कि नाम प्रीति, लव, अफेक्शन, तो ऐसे योग में जन्मे व्यक्ति थोड़े से इमोशनल होते हैं, लव की तरफ या अटैचमेंट की तरफ ज्यादा होते हैं, रिलेशनशिप बिल्डिंग की तरफ ज्यादा होते हैं और थोड़े से इनकी इंक्लिनेशन अपोजिट सेक्स से रिलेशनशिप डेवलप करने की होती है। थोड़े से सेंसुअल हो जाते हैं और रिलेशनशिप बहुत अच्छे होते हैं, क्रिएटिव होते हैं, स्पोर्टी होते हैं और नटखट होते हैं और लोग भी इनसे संबंध बनाना चाहते हैं, मतलब फ्री स्पिरिटेड की तरह ये रहते हैं और बहुत ही लाइव होते हैं। They are very attractive. दूसरे सेक्स के लोगों को, अपोजिट सेक्स को अट्रैक्ट कर लेते हैं, अपने बंधन में बांध लेते हैं और फिर उनके साथ रिलेशनशिप में भी ये कन्वर्ट हो जाते हैं और इनका इंक्लिनेशन हमारी लव लाइफ, प्रेम और इन चीज़ों में ज़्यादा रहता है। तो इस योग में जन्मे हुए लोग जो है थोड़ा इस तरह की नेचर के होते हैं।
वो संबंध बनाने में ज़्यादा विश्वास रखते हैं और क्लेवर भी होते हैं। अपना काम कोई भी संबंध बना के, अच्छी बातें करके, फ्लर्ट करके अपने अपने काम को भी निकाल लेते हैं। They are very clever in doing और एम्बिशियस होते हैं और बड़े बड़े एक्टिव होते हैं। हर इंसान ऐसे लोगों के साथ दोस्ती करने में लालायित रहता है, यानी कि इच्छुक रहता है। तो प्रीति योग, यानी कि जो योगों के नाम हैं बिल्कुल अप्रोप्रिएट है। कई योगों के नाम तो बहुत अप्रोप्रिएट है, आप उसमें वर्कआउट भी कर सकते हो कि ये योग जो है इंसान को किस तरीके से इन्फ्लुएंस करेगा। और तीसरा योग जो बनता है, तीसरा योग जो डेली योग है या नित्य योग है, वो है तीसरा योग है आयुष्मान। आयुष्मान, लंबी उम्र वाला, इसका संबंध लॉन्जेविटी से है, लंबी आयु से है, ब्लेसिंग से है। इस योग के व्यक्ति लंबी आयु के होते हैं, हेल्दी होते हैं, अपनी हेल्थ का ध्यान रखते हैं, स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट करते हैं, अपने खाने पीने का ध्यान रखते हैं। They are very choosy in their diets, they are very conscious about their health. अगर इनको कुछ हो जाता है तो इमीडिएटली ये उस पर एक्ट करते हैं, सुस्त नहीं बैठते कि चलो देख लेंगे, ऐसा नहीं है। They are very active. और ये लोग समाज में प्रतिष्ठित होते हैं और समाज में इनकी बातों को माना जाता है, इनकी एडवाइजेस को माना जाता है। और दीर्घायु ब्लेस्ड रहती है इन पे, और ज्यादातर आयु इनकी अच्छी निकलती है। अगर हमारे कुंडली में, बर्थ चार्ट में कोई इनऑस्पिशियस योग ना बने हुए हों, अगर हम सिर्फ इसी योग की बात करें तो ये लंबी आयु के साथ साथ स्वस्थ जीवन भी ये योग हमें प्रदान करता है। और आदमी एक्टिव रहता है, समाज में एक एसेट की तरह काम करता है, सामाजिक प्रतिष्ठा इसकी अच्छी रहती है। तो ये सारी चीजें एसेट्स इसके पास रहते हैं। ये योग Auspicious योग, फेवरेबल योग है। और इसी श्रृंखला में चौथा योग है सौभाग्य। सौभाग्य योग, ये भी नित्य योग है। सौभाग्य योग का जो मेन कंसर्न है वो फॉर्चून से है, भाग्य से है। सौभाग्य, भाग्य का साथ। ऐसे लोग भाग्यशाली होते हैं। बाय वर्चू ऑफ डेस्टिनी ये लोग आगे बढ़ते रहते हैं।
इनके कर्मा चाहे कम भी हों, लेकिन डेस्टिनी इनको बहुत सपोर्ट करती है। ऐसा माना जाता है कि ये लाइफ में कोई भी काम करें तो डेस्टिनी इनके साथ साथ चलती है। कई ऐसे लोग देखे होंगे जिनकी डेस्टिनी बिल्कुल साथ नहीं देती, हर चीज में उनकी अड़चने रहती हैं, कोई काम करते हैं, डालते हैं, उसमें कोई ना कोई फेलियर, कोई ना कोई उनको मुंह की खानी पड़ती है। लेकिन ये योग ऐसा नहीं है, ये योग सौभाग्य योग है। इसमें आपकी फॉर्चून आपके साथ है। आप एक कदम बढ़ाओगे, फॉर्चून आपको दो कदम बढ़वा देगी। ये ऐसा योग है। और ऐसे लोग धनवान रहते हैं, इनकी personal and professional life fortunate रहती है। पर्सनल लाइफ सिर्फ पत्नी तक सीमित नहीं है, बच्चे भी, माँ बाप भी, तो they are fortunate people. Professional life भी इनकी अच्छी रहती है और एजुकेशन भी अच्छी रहती है, और ये लोग लाइफ में प्रोस्पेरिटी और वेल्थ को एंजॉय करते हैं, सौभाग्यशाली होते हैं हर चीज में, और ये कंटेंटेड भी होते हैं। मतलब इनकी जो संतुष्टि है वो भी इनके साथ रहती है। ऐसा नहीं है ये बहुत ग्रीडी या लालची होते हैं, इनके पास जो कुछ भी होता है उसमें संतुष्ट और खुश भी रहते हैं ये। तो ये चौथा योग है हमारी नित्य योग की सीरीज में, सौभाग्य। और पांचवा योग है शोभना योग। दोस्तों, शोभना योग के लोग क्रिएटिव होते हैं, आर्टिस्टिक होते हैं, ब्यूटीफुल होते हैं, सेंसुअल होते हैं, अट्रैक्टिव होते हैं। इनमें कोई ना कोई कला जरूर मिलती है, सेंसुअलिटी भी पूरी होती है, थोड़ा बहुत ये रिलेशनशिप्स में भी रहते हैं और अपनी क्रिएटिविटी के दम पे ये जीवन व्यापन करते हैं। इनकी हर चीज में आपको निपुणता मिलेगी, हर चीज परफेक्ट वे में करेंगे। जो चीज सीखेंगे, जो चीज करेंगे, वो कहीं ना कहीं आपको लगेगा यार इसमें परफेक्शन है। तो इस योग का संबंध क्रिएटिविटी से है, आर्ट से है, कला से है, म्यूजिक से है। आ, किसी भी कला क्षेत्र में ऐसे प्रेमी मिल जाते हैं जो शोभना योग में पैदा होते हैं और इनकी लाइफ में प्रोस्पेरिटी भी रहती है, पैसा भी रहता है और प्लेजर्स भी रहता है, कार्नल प्लेजर्स भी रहते हैं, फिजिकल प्लेजर्स भी रहते हैं, because they are creative, artistic और फ्री सोल होती है इनकी।
इनके जो भी हॉबी होती है उसमें ये आ, कुछ ना कुछ करते रहते हैं और अपनी आ, जो आत्मिक संतुष्टि है उसको पाते रहते हैं। तो शोभना योग भी Auspicious योग है, इस योग को भी अच्छा माना गया है। तो दोस्तों आज हम यही पर ही समाप्त करेंगे इसको। तो ये योग वो हैं जिनका प्रभाव जिन जिनका प्रभाव हमारे व्यक्तित्व पे रहता है, हमारे बिहेवियर पे रहता है, हमारी लाइफ किस डायरेक्शन में ज़्यादा अच्छी जाएगी उस पर रहता है, और कुछ ना कुछ इन योगों से आप इंसान की लाइफ में देख सकते हो। लेकिन ये योग वो योग नहीं है जो एस्ट्रोलॉजी में बर्थ चार्ट्स में मिलते हैं, राजयोग जिनको कहते हैं, वो योग नहीं है ये। राजयोग की जो पावर है या एनर्जी है उसमें बहुत चीजें देखी जाती हैं। उसमें मिश्रण ऑफ प्लैनेट्स भी है, नक्षत्र भी है, हाउसेस भी हैं, पॉजिटिविटी भी है, एनर्जी भी है, उसमें बहुत चीजें हैं। इसलिए वो पराशरा के हिसाब से वो वेल डिफाइंड राजयोग है, या भृगु एज पर भृगु संहिता। तो ये सिर्फ हम उस इस योग में जन्मे, इसमें मून और सन की जो दूरियाँ हैं उनको ऐड करके उनके सम को डिवाइड किया जाता है थर्टीन डिग्री ट्वेंटी मिनट से, और जो भी डिग्री आती है वो डिग्री किस योग में होती है, बस इतना ही है ये। तो इसमें कहीं कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। हाँ, ये योग हमारे व्यक्तित्व को प्रभावित जरूर करते हैं। तो इस योग को भी हम जब भी किसी बच्चे का चार्ट देखते हैं तो इस योग को भी हम देखते हैं कि इस बच्चे की नेचर, स्वभाव किस तरह का है, और उसमें प्रेडिक्शंस में हम उस प्रभाव को भी सम्मिलित करते हैं, ऐड करते हैं। तो दोस्तों this is all for the day. उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी है, और ये एक नया चैप्टर है और बहुत कम एस्ट्रोलॉजर्स ने इस चैप्टर पे बोला है। मुझे लगता है कि हम सत्ताईस योगों के बारे में आपको विस्तार से बताएंगे। तो जब भी आप कोई भी कुंडली देखेंगे तो उसमें आप ये ज़रूर देखेंगे कि ये बच्चा किस योग में और किस करण में पैदा हुआ है। करण भी हम डिस्कस करेंगे योग के बाद। अभी हम योग सत्ताईस योग पहले कंप्लीट कर लेते हैं। तो जो भी हमने आपको योग बताए हैं, इसमें पहला योग जो है विषकुंभ योग, वो इनऑस्पिशियस माना जाता है। प्रीति योग लेस फेवरेबल माना जाता है। बाकी तीनों योग Auspicious है। जो आयुष्मान योग है या जो सौभाग्य योग है या शोभना योग है, ये तीनों के तीनों Auspicious योग है। Thank you very much for watching this video patiently. I think this will add to your knowledge, and uh, this is a new chapter actually, and uh, we have started this series on the request of our some viewers. कुछ हमारे फेवरेट व्यूअर्स भी हैं जो हमारे साथ कनेक्टेड रहते हैं, उन्हीं की इच्छा से ही हमने ये सीरीज स्टार्ट की है और उम्मीद करते हैं ये सबको कुछ ना कुछ ये इससे ज्ञान वर्धन होगा। Thank you very much.